रोज रोज गिरकर भी मुकम्मल खड़ा हूं, ऐ मुश्किलों देखो मैं तुमसे कितना बड़ा हूं। Hello everyone, welcome you all at a Future Series Institute online platform. मैं मदन स्वामी आप सबका स्वागत करता हूं और रोजाना मिलते हैं आठ से ग्यारह के बीच में हमारी बेहतरीन फैकल्टीज के साथ। लगातार वो आपके लिए बहुत सारे अच्छे लाइव सेशंस, कुछ वीडियोस लेके आती रहती है और बड़ा अच्छा लगता है आप लोगों के कमेंट्स, आप लोगों के मोटिवेशन, आप लोगों के प्यार से हम लोग लगातार मोटिवेटेड हैं और लगातार आपके लिए बहुत अच्छा कंटेंट लेके आते रहेंगे। और अपना एग्जाम दिसंबर में है और दिसंबर तक हम आपको इसी प्लेटफॉर्म पे वो हर चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल कराएंगे। आपको पढ़ाई को हम लोग टॉप पे ले जाएंगे, आपको सारे क्वेश्चन इसी प्लेटफॉर्म पे सारे टॉपिक डिस्कस करेंगे। और इसके लिए मैं लगातार आपके लिए पहले पी वाई क्यू पे काम कर रहा हूँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे, और RMS यानी राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के पेपर्स को डिस्कस कर रहे हैं। उसके बाद SAINIK SCHOOL, उसके बाद हम लोग navodaya school, फिर RIMC, सारे पेपर यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। फिर टॉपिक वाइज लगातार सेशन आपके लिए लेकर आता रहूंगा। चलिए आज की क्लास की बात करते हैं हम लोग। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन हम लोग लेंगे और उसके लिए हमें पहले क्वेश्चंस को देखना होगा कि हमने कहाँ तक कर लिया। इसके बाद हम लोग आज की क्लास को स्टार्टअप करेंगे। हमने पिछली क्लास में लास्ट क्वेश्चन जो डिस्कस किया था, आज की क्लास का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है ये वाला। बहुत ध्यान से देखिए, very important question. Which of the following is in the quotient obtained on dividing 4x square y square bracket 3z minus 24 by 36xy z minus 8। तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है कि हमें क्वोशेंट निकालना है, क्वोशेंट निकालना है कि क्वोशेंट यानी यदि मैं इस वाले एक्सप्रेशन में इस वाले एक्सप्रेशन का डिवाइड करूं तो क्वोशेंट कितना आएगा, भाग कितनी बार जाएगा। अल्टीमेटली सिक्स में मैं सिंपल बात करूं, थ्री का डिवाइड करूं तो डिवाइड कितनी बार गया, टू बार गया, यानी ये वाला मुझे निकालना है। यहाँ पे एक एल्जेब्रा दे रखा है, कोई टेंशन नहीं है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। मैंने इस क्वेश्चन को लिख लिया थ्री जेड माइनस में ट्वेंटी फोर। इसको डिवाइड किससे करना है मुझे, थर्टी सिक्स एक्स वाई ब्रैकेट में z माइनस एट, इससे मुझे डिवाइड करना है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। फर्स्ट लुक में जो जो डिवाइड हो सकता है वो डिवाइड कर दीजिए। देखिए डिवाइड हो रहा है इससे कितनी बार, नाइन टाइम्स। ये देखिए x से इसकी पावर कैंसिल, y से इसकी पावर कैंसिल, क्या बच गया, यहां बच गया एक्स वाई। अब देखिए यहां पे है थ्री जेड और यहां पे ट्वेंटी फोर, दोनों में कुछ कॉमन है, यस कॉमन है। क्या कॉमन है, थ्री कॉमन है। तो हम क्या कर सकते हैं, एक्स वाई और यहाँ पे थ्री क्या ले सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं। यहाँ बचेगा z, यहाँ बचेगा माइनस का एट, डिवाइड बाय नीचे बचेगा नाइन और यहाँ बचेगा z माइनस में एट। z माइनस एट से z माइनस एट कैंसिल हो गया, थ्री से कैंसिल हो गया थ्री टाइम, आंसर कितना आ गया, x y divide by three, x y divide by three. Option के अंदर देखते हैं कहाँ है, x y divide by three, right answer is one.
तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। क्वोशेंट को ध्यान रखना है। क्वोशेंट का मतलब हिंदी में बोलते हैं भागफल, ये होता है भाजक, ये होता है भाज्य और ये होता है शेषफल। हिंदी की बात करें, इंग्लिश में बात करें, this is dividend, divisor, quotient and remainder. तो बहुत आसान सा क्वेश्चन, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये एक थ्योरी का क्वेश्चन है, सिंपल लर्न रखना है। Tally marks are used to find which of the following. बोले टेली मार्क्स क्या काम आता है? टेली मार्क्स बच्चों फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए काम आता है। हम लोग काउंट करते हैं टेली मार्क्स में, इसका मतलब वन होता है, इसका मतलब टू होता है, इसका मतलब थ्री होता है। What this is, these are the frequencies. कोई चीज कितनी बार है वो हम लोग टेली मार्क्स से काउंट करते हैं और tally marks representing by frequency. Lower limit, कहीं भी क्लास इंटरवल है उसका लिमिट जो है, मान लीजिए कई बार आप देखते हैं zero comma ten, ten comma twenty, twenty comma thirty, तो all these are the lower limit, all these are the upper limit. ये दो बातें याद रखना। अब बात करते हैं क्लास मार्क क्या होता है। क्लास मार्क का फॉर्मूला होता है, क्लास मार्क का फॉर्मूला होता है lower limit plus upper limit divide by two. यानी लोअर लिमिट में यदि अपर लिमिट ऐड कर दूं और उसको टू से डिवाइड कर दूं तो वो क्या बन जाता है, वो बन जाता है क्लास मार्क। क्या बन जाता है? Class mark. तो चारों चीजें आपको पता लग गई, frequency, lower limit, upper limit और क्लास मार्क। और टेली मार्क यूज होता है फ्रीक्वेंसी के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है which set of sides are possible to have a triangle. यानी ट्राइंगल कैसे बन सकता है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। ट्राइंगल बनाने के लिए at least we need three sides. तो आप बोलेंगे सर तीनों साइड, इसमें तीन तीन साइड, ये ट्राइंगल बन क्यों नहीं सकता? लेकिन एक फिक्स रूल होता है। क्या रूल होता है? यदि किसी ट्राइंगल की तीन साइड है, सपोज ए, बी और सी, तो ध्यान रखना किन्हीं भी दो साइड का sum A B, A plus B बड़ा होना चाहिए सी से हमेशा, बी प्लस सी बड़ा होना चाहिए ए से, सी प्लस ए बड़ा होना चाहिए थर्ड वाली साइड से। एक तो ये रूल होना चाहिए, ये रूल हमेशा होना चाहिए। यानी ट्रायंगल की किन्हीं भी दो साइड का सम हमेशा थर्ड साइड से कैसा होता है, बड़ा होता है। दूसरा क्या रूल है कि किन्हीं भी दो साइड का जो डिफरेंस है वो थर्ड वाली साइड से हमेशा छोटा होना चाहिए। किसी भी दो साइड का डिफरेंस आप निकाल सकते हो, किसी भी दो साइड का डिफरेंस आप निकालेंगे तो आप लोगों को पता लग जाएगा कि वो हमेशा किससे बड़ा होगा, थर्ड वाली साइड से बड़ा होना ही चाहिए। ये दोनों बातें एकदम फिट होनी चाहिए ट्रायंगल में, अदरवाइज ट्रायंगल फॉर्म ही नहीं होगा। पहली बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे दो साइड है, तीन साइड है, टू थ्री एंड फाइव। मैंने दोनों को ऐड किया, टू और थ्री कितना होता है, फाइव, फाइव इक्वल्स टू फाइव, यानी दो साइड का सम थर्ड वाली साइड के बराबर आ गया तो ट्रायंगल नहीं बनेगा। चाहे तो कॉपी पेन लेकर के उसको बना के देख लें, तो ये नहीं बन रहा तो फर्स्ट ऑप्शन तो हो गया गलत हमारा, भाई ये तो हो नहीं सकता। अगला क्वेश्चन क्या है सर, ट्वेंटी 25 और 43, किन्हीं भी दो साइड का सम थर्ड वाली से बड़ा होना चाहिए। मैंने इन दोनों को ऐड किया, कितना आ रहा है 45 बड़ा है। इन दोनों को ऐड किया इससे बड़ा है, और इन दोनों को ऐड किया इससे बड़ा है, ये बात तो एकदम सही होगी, मतलब ये पॉसिबिलिटी है। एक बार के लिए मैं इसको रख लेता हूं, माइनस वाला बाद में हम चेक कर लेंगे। आगे चलते हैं हम लोग। किन्हीं भी दो साइड का सम, देखिए इनमें साइड कितनी है 13, 5 और 7, और ये 5 और 7 को ऐड कर रहा हूं तो 12 आ रहा है, और 12 बड़ा नहीं है 13 से, तो डेफिनेटली ये वाला कैंसिल हो गया, ये वाला कैंसिल हो गया। अगले की बात करता हूं मैं, इसमें 13 और 10 को ऐड करता हूं, ये आ रहा है 23, और दो साइड का सम जो है वो बड़ा होना चाहिए था थर्ड साइड से, लेकिन थर्ड साइड कितनी है 24, तो ये वाला ऑप्शन भी कैंसिल हो गया। तो तीनों ऑप्शन कैंसिल हो गए। राइट आंसर इज की 20, 25 एंड 43। एक इतना सा रूल मुझे पता है तो मैं चेक कर सकता हूं कि कौन सा राइट आंसर है। ये दोनों बातें आप लोगों को राइट डाउन कर लेना है, इसका स्क्रीनशॉट लेना है या राइट डाउन कर लेना है वीडियो को पॉज करके। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है? All six face of cuboid, एक क्यूबॉइड है उसके सारे जो फेसेस हैं उसमें L is not equals to B is not equals to H, तीनों साइड अलग अलग, इसका मतलब हुआ लेंथ का, ब्रेथ का और हाइट का जो मेजरमेंट है अलग अलग है। Are in the shape and adjacent face have area. अभी क्या बोल रहे हैं कि भैया तीनों साइड अलग है तो क्या स्क्वायर का फेस हो सकता है? नहीं होगा। रेक्टेंगुलर हो सकता है? हो सकता है, हो सकता है। कैन नॉट की बाद में बात करेंगे। अब ये बोल रहा है कि एडजेसेंट फेस है वो सेम एरिया, नहीं नहीं नहीं, क्योंकि यदि ये तीनों डायमेंशन अलग अलग है तो एडजेसेंट फेस का जो एरिया है वो एक जैसा नहीं हो सकता, बराबर नहीं हो सकता। तो ये आंसर गलत है, ये बात भी गलत है। डिफर वाला बात सही है कि यदि तीनों डायमेंशन अलग अलग हैं, तीनों डायमेंशन अलग अलग हैं तो एडजेसेंट जो फेस होते हैं ऐसे लगे हुए फेस, यदि इस फेस का जो एरिया है वो इस फेस के एरिया से अलग होगा क्योंकि इसकी तीनों डायमेंशन अलग अलग हैं। तो right answer is a C, right answer is a C. और एग्जाम्पल इसका हो सकता है क्यूबॉइड। यदि क्यूबॉइड जिसके अंदर तीनों साइड अलग अलग हों, तीनों डायमेंशन सॉरी अलग अलग हो, लेंथ सबका अलग अलग हो, उस सिचुएशन में यदि बात करें आगे वाला फेस और ऊपर वाला फेस दोनों का लेंथ, दोनों का एरिया अलग अलग होगा। दोनों का एरिया क्या होगा? अलग अलग। क्यों? क्योंकि इसमें लेंथ अलग है, ब्रेथ की लेंथ अलग है और हाइट अलग है। तो यहां का एरिया क्या आ रहा है सर? यहां का एरिया बी एल, यहां का एरिया क्या है एल एच, और यदि बात करूं मैं इधर का एरिया क्या है बी एच। तो तीनों के तीनों आंसर अलग अलग आएंगे। तो एडजेसेंट फेस का एरिया क्या होगा? डिफर होगा, और सारे के सारे जो फेस होंगे वो रेक्टेंगुलर फॉर्म में होंगे, स्क्वायर फॉर्म में पॉसिबल नहीं है, क्योंकि रेक्टेंगल क्या होता है? अपोजिट साइड्स आर इक्वल, यानी ये एल तो ये एल, ये बी तो ये बी, इसका मतलब अपोजिट साइड इक्वल होती है, सारी साइड इक्वल नहीं होती। तो राइट आंसर इज सी। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग।
एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो काम करती है ये आपको पता होना चाहिए, एडिशन और मल्टीपल, मल्टीप्लिकेशन पे काम करती है। सिंपल सा ध्यान रखना है, चार प्रॉपर्टीज होती है, चारों प्रॉपर्टीज को फोकस करना है थोड़ा सा बस। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following have the six unit place. छह किसका यूनिट प्लेस आएगा? 19 का स्क्वायर, 11 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर। हमें पूरा स्क्वायर करने की जरूरत नहीं, यूनिट प्लेस ले लो सिर्फ, क्योंकि क्या पूछ रहा है, यूनिट प्लेस पूछ रहा है, लास्ट में क्या आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, चुटकी मारते ही आंसर आएगा। 9 का स्क्वायर 81, तो लास्ट यूनिट प्लेस क्या है, 1, 1 का स्क्वायर 1, 4 का स्क्वायर 16, 6, 3 का स्क्वायर 9, ये तीनों के यूनिट प्लेस है। तुम्हें कौन सा चाहिए, 6 वाला चाहिए। 6 कब आएगा, जब आप 24 का स्क्वायर करोगे, यानी कितना ही बड़ा नंबर है, कितना ही बड़ा नंबर है, और यदि इसका स्क्वायर कर रहे हैं तो सिर्फ लास्ट नंबर का स्क्वायर कर लो। 7 का स्क्वायर होता है 49, तो लास्ट यूनिट प्लेस क्या हो गया, 9 हो गया। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, 6 यूनिट प्लेस किसका होगा सर, 24 का होगा। Right answer is 24। Next question की बात करते हैं, the area of rhombus whose diagonals are in the length of 10 centimeter and 8.2 centimeter। अब एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, वो होता है half D1 into D2, simple सा फॉर्मूला होता है। एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, half diagonal 1 into diagonal 2, ये होता है एरिया ऑफ रोम्बस। डायगोनल 1 इसने दे रखा है आपको, कितना दे रखा है, 10 दे रखा है। डायगोनल 2 क्या दे रखा है, 8.2 दे रखा है। कैंसिल कर दो, कितना आ रहा है, 4.1। 10 से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर कितना आ गया, 41। तो राइट आंसर इज 41 सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना आंसर आ गया, 41 सेंटीमीटर स्क्वायर। आपको क्या याद रखना है, रोम्बस का एरिया का फॉर्मूला और दोनों डायगोनल आपको गिवन है। एरिया का फॉर्मूला होता है half D one into D two. Next question की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following is equals to 1 kilolitre. बहुत ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझने वाली बात है। What you mean by kilolitre? 1 kilolitre, 1 kilolitre it means 1000 litre. 1000 litre का मतलब होता है 1 किलोलीटर, 1 किलोलीटर। अब बात करते हैं कि भैया लीटर का और यहां पे जो डायमे आगे जो आंसर गिवन है वो है डीएम में। डीएम का मतलब होता है डेसी, डीएम का मतलब होता है डेसीमीटर। ये लीटर में, ये मीटर में क्या कहानी है ऐसा? तो आपको ध्यान क्या रखना है कि कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट जो 10 सेंटीमीटर लंबा है, 10 सेंटीमीटर लंबा है, 10 सेंटीमीटर चौड़ा है, 10 सेंटीमीटर चौड़ा है और 10 सेंटीमीटर ही मान लीजिए ऊंचा है, 10 सेंटीमीटर भी ऊंचा है, तो इस तरह के बॉक्स में 1 लीटर पानी आ सकता है। 1 लीटर इसकी क्वालिटी होती है। यानी आपको इमेजिन करना है 1 सेंटीमीटर लंबा, एक सेंटी, सॉरी, 10 सेंटीमीटर लंबा, 10 सेंटीमीटर चौड़ा और 10 सेंटीमीटर ऊंचा। इतना बड़ा यदि कोई बॉक्स बना हुआ है तो उस बॉक्स में 1 लीटर सब्सटेंस आ सकता है, पानी, दूध कुछ भी डाल दो।
तो कितना हुआ कि 10 सेंटीमीटर लंबा, 10 सेंटीमीटर चौड़ा, 10 सेंटीमीटर ऊंचा यदि कोई बॉक्स है तो उसमें 1 लीटर पानी आ सकता है। इसका मतलब क्या हुआ कि 10 सेंटीमीटर का जो क्यूब है एक, जिसका एक एज कितना है 10 सेंटीमीटर, उसमें 1 लीटर लिक्विड आ सकता है। तो इसका वॉल्यूम क्या होता है? इसका वॉल्यूम होता है 10 centimetre multiply with 10 centimetre multiply with 10 centimetre equals to हो गया 1000 सेंटीमीटर क्यूब और इक्वल्स टू पानी कितना आता है? 1 लीटर। कितना आता है? 1 लीटर। अब मुझे सेंटीमीटर में आंसर नहीं चाहिए, मुझे आंसर चाहिए डेसीमीटर में। अब डेसीमीटर होता क्या है? डेसीमीटर होता क्या है एक्चुअली? डेसीमीटर होता है बेटा जी 10 centimetre. 1 decimetre equals to 10 centimetre. तो यहाँ पे जहां पे 10 सेंटीमीटर लिखा हुआ है मैं क्या लिख सकता हूं सर? 1 डेसीमीटर लिख सकता हूं। यहां भी क्या लिख सकता हूं? 1 डेसीमीटर लिख सकता हूं। यहां भी क्या लिख सकता हूं सर? 1 डेसीमीटर लिख सकता हूं। तो अल्टीमेटली आंसर क्या आ गया? 1 इंटू 1 इंटू 1, 1 ही रहेगा, 1 डेसीमीटर क्यूब। तो 1 डेसीमीटर क्यूब इक्वल्स टू कितना हो गया? 1 litre. 1 decimetre cube equals to कितना हो गया? 1 लीटर। यानी एक डेसीमीटर क्यूब का यदि कोई बॉक्स है तो उसके अंदर 1 लीटर पानी आता है। अब ये बोल रहा है कि बताओ उसकी कैपेसिटी कितना होनी चाहिए? 1 किलो लीटर, यानी इसको आपको 1000 बनाना है तो मल्टीप्लाई विद 1000, तो इसको भी 1000 से मल्टीप्लाई कर दो तो right answer is 1000 decimetre cube is equals to 1 kilolitre. तो राइट आंसर इज ए। ए इसका क्या हो जाएगा? Right answer. तो यूनिट्स का पता होना चाहिए कि डेसीमीटर का मतलब 10 सेंटीमीटर का एक डेसीमीटर बनता है और सेंटीमीटर का मतलब कि 10 मिलीमीटर से क्या बनता है? 1 सेंटीमीटर बनता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है ये। Which of the following can not be true for a polyhedron? इसके लिए आपको इल्यूर फॉर्मूला आना चाहिए। क्या आना चाहिए? इल्यूर्स फॉर्मूला। इल्यूर्स फॉर्मूला। अब इल्यूर्स फॉर्मूला मैंने आपको कई बार इसी पेपर को कराते हुए 2-3 बार करा दिया। क्या होता है? F plus V minus two is equals to E। क्या है ये? कोई भी पॉलीहाइड्रॉन होता है या कोई भी थ्री डी फिगर होता है तो उसमें तीन चीजें होती है। क्या क्या होता है सर? एक तो फेस होता है, एक वर्टेक्सेस होती है, तीसरी एज होती है। क्या होती है? एज होती है। यदि आप भूल गए हैं थोड़ा सा बता दूं, ऐसे कोई क्यूबॉइड बना हुआ है, ऐसे कोई क्यूबॉइड बना हुआ है, तो आपको ध्यान क्या रखना है, ये वाले हैं वर्टिसेस। तो कितने वर्टेक्सेस इसमें? 8 वर्टेक्सेस है। तो वी कितना है इसमें सर? 8 है। फेस कितना है? देखिए एक सामने वाला, एक ऊपर वाला, एक नीचे वाला और एक पीछे वाला, यानी एक फ्रंट, एक बैक।
एक लेफ्ट, एक राइट, एक टॉप, एक बॉटम, तो फेस होते हैं छह। आप ढंग से देखेंगे छह फेस इसमें बने हुए हैं, तो एफ कितना हो गया इसमें, छह हो गया। एज का मीन्स क्या होता है, दो वर्टेक्स को मिलाने वाला, तो एक दो तीन चार, चार एज ऊपर और चार एज नीचे, तो टोटल हो गई आठ। इसके अलावा नौ, दस, ग्यारह और बारह, तो एज कितनी होगी, एज होगी बारह। एज कितनी होगी, बारह। अब आप इन दोनों को ऐड करोगे ना तो आएगा फोर्टीन, एट प्लस सिक्स, और देखो एट प्लस सिक्स कितना होता है, फोर्टीन। अब फोर्टीन को यदि ट्वेल्व के इक्वल करना है तो क्या करना पड़ेगा सर, माइनस टू करना पड़ेगा। तभी ये फॉर्मूला बन गया एफ प्लस वी माइनस करेंगे टू तो किसके बराबर आएगा, ई के बराबर। ये काम यहाँ पे करके देख लो, बस आंसर आ जाएगा तुम्हारा, बहुत ही आसान है। कैसे, एफ प्लस वी तो फोर और फोर कितना हो गया, एट। क्या एट में टू माइनस करने से ये आंसर आ रहा है क्या सर, आ रहा है बिल्कुल, ये तो हो सकता है, तो ये आंसर नहीं है, ये बोल रहा है कैन नॉट। चलिए आगे चलते हैं। एफ प्लस वी छह और आठ कितने होते हैं, चौदह, यानी सिक्स प्लस एट फोर्टीन, फोर्टीन में से टू माइनस करो, क्या ट्वेल्व है क्या, हाँ बिल्कुल सही सेट हो रहा है। ट्वेंटी प्लस ट्वेल्व सर ट्वेंटी प्लस थर्टी टू होता है, थर्टी टू माइनस टू थर्टी होता है, बिल्कुल होता है, सही बात है। अब ये क्या होता है, फोर प्लस सिक्स सर टेन होता है, टेन माइनस टू आंसर आना चाहिए था एट, लेकिन यहाँ क्या लिखा हुआ है सिक्स। तो ये बात क्या दे रखी है, गलत दे रखी है, और मुझे आंसर यही निकालना था। लिखा हुआ है which of the following can not be true, कौन सी बात ट्रू नहीं है, देखो ये ट्रू है, ये ट्रू है, ये ट्रू है, ये ट्रू नहीं है, इसका मतलब मेरा आंसर हो गया डी। मेरा आंसर क्या हो गया, डी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया डी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये बोल रहा है इफ इस this number is squared then what will be the unit place. अभी मैंने बताया बहुत आसान, इसको तो एक सेकंड में कर सकते हो। यदि इस नंबर का मैं स्क्वायर करूं तो बताइए यूनिट प्लेस पे, यूनिट प्लेस का दूसरा नाम है वंस प्लेस, क्या नाम है, वंस प्लेस। तो वंस प्लेस पे क्या आएगा, तो भाई इसका स्क्वायर करना करने की जरूरत नहीं है, सीधा लास्ट वाला नंबर ले लो, एट का स्क्वायर कर लो, कितना आ गया सिक्सटी फोर, तो यूनिट प्लेस पे क्या आएगा फोर, तो right answer is a four, right answer is a four. बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। What is the numerical form of, numerical form निकालना है, ये वंस पे तो सी, ये टेंस पे तो बी, फिर क्या आना चाहिए, ए आना चाहिए हंड्रेड्स पे। तो देखो सबसे पहले सी, सब में सी है, यहां सी नहीं है, सी के बाद बी, इसमें सी के बाद बी नहीं है, बी सी बी ए, लेकिन देखो ये वंस पे है, ये टेंस पे, ये हंड्रेड्स पे, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे क्या है, वंस, टेंस और थाउजेंड्स, यानी एक बीच वाला हंड्रेड्स गायब है ना, तो उसके लिए क्या आएगा, जीरो आएगा। क्या आएगा, जीरो आएगा। तो ये इसका आंसर हो गया। यानी यदि इसका एक्सपेंडेड फॉर्म बनाओगे तो देखिए ए के आगे तीन zero, A multiply three times, zero के जगह जीरो आएगा, बी के जगह बी मल्टीप्लाई विद टेन और सी अकेला आएगा, तो ये इसका एक्सपेंडेड फॉर्म आ गया। ठीक है, ठीक है ना। तो ये हो गया जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का हमारा रहा है, लास्ट क्वेश्चन देख लो फटाफट, इस क्लास को खत्म करते हैं। Six pipes are in equal to fill the tank in 1 hour and 20 minutes. If we use 5 such pipe, uh, types of pipe, how much time will it take to fill the tank? यानी 6 पाइप कितने आवर्स में भरते हैं? 1 आवर एंड 20 मिनट्स में। इसका मतलब मैं बोल सकता हूं अल्टीमेटली 80 मिनट्स में। कितने में? 80 मिनट्स में। 6 पाइप कितने कितने भरते हैं? 80 मिनट्स में। तो मैं टोटल कैपेसिटी निकाल लेता हूं किसी भी कंटेनर की, एक ऐसा कंटेनर जिसमें 6 पाइप लगे हुए हैं और वो उसको 80 मिनट्स में फिल कर रहे हैं, तो टोटल कैपेसिटी आ गई 80 मल्टीप्लाई विद 6। अब क्या करना है, इतनी ही कैपेसिटी का जो लिक्विड हमें भरना है, लेकिन पाइप 6 नहीं लगा रहे, कितने लगा रहे हैं सर? हमें 5 पाइप लगाने हैं। तो क्या करना है, पाइप 6 की जगह क्या यूज कर दो, 5, लेकिन टाइम कितना लगेगा कैलकुलेट करना पड़ेगा। 5 से डिवाइड कर दो कितनी बार जाएगा सर, 5 से डिवाइड करेंगे कितनी बार जाएगा, ये 16 बार जाएगा, और 16 6 जा होता है 96, तो 96 मिनट का टाइम लगेगा। राइट आंसर इज बी। तो ये हमारा आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। हम अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखें। आज RMS क्लास 9 का पेपर कंप्लीट हो चुका है। अगली क्लास में हम लोग SAINIK SCHOOL या RMS कुछ पीवाईक्यू डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम टॉपिक वाइज maths को करने वाले हैं। तो आप लोगों के सपोर्ट और प्यार के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। और आप लोगों का सपोर्ट इस से बन, बना रहे और हमारी पूरी फ्यूचर सीरीज की टीम बहुत अच्छे से काम कर रही है और वी फील प्राउड। आप लोगों का सपोर्ट, आप लोगों का प्यार लगातार मिलता रहता है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखें, खूब सारे पढ़ाई करें। Wishing you very all the best and जय हिंद।